दोस्तो अब लोग को पता है कि आई पेल 2022 का उक्षन हो चुका है तो सुनिए सिव अमदुवेजी का कुछ कहानी चन्ने सुपर किंग की टीम से जुड़ने के बाद नचने लगा था यहां अलरौंडा वो कौन है कैप्टन धोनी से मिलने के बाद ऐसा था रियक्षन महिंदरा सिंग धोनी की फैन फ्लोइंग सिर्फ लोगों के बीच नहीं बलकि युवाख लड़ियों के बीच भी है कई युवाख लड़ियों उनके अपना अदार्स मानते हैं धोनी इस साल आई पेल 2022 में चैन्ने सुपर किंग की कप्तानी करते दिखेंगे इस साल CSK की टीम में एक इवाख भारतियों अल्राउंडर भी दिखाई देगा यहाँ अल्राउंडर और कोई नहीं बलकि सिवम दुवे है सिवम दुवे भी धोनी को कफी मानते हैं और उनकी कप्तानी में आई पेल खेलने को लेकर उत्साहीत है यहाँ अल्राउंडर सिवम दुवे को आई पेल निलामी में चैन्ने सुपर किंग ने चार कड़ोल रूपिय में खरीदा है इंटरव्यू में खुलासा करते हुए कहते हैं जब बता चला कि मुझे चन्ने ने खरीद लिया है तो कमरे में नचने लगा था मैं माही भाई का बड़ा फैन हूँ सियसके में चुना जाना मेरे लिए बड़ी बात है उन्होंने बताया कि अभी कुछ दिन पहले जब माही भाई से बात हुई तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे उन्होंने मुझसे कुछ चीजे करने के लिए कहा और मैं इसे जरूर करूंगा जब माही भाई आप से कुछ कहते हैं तो वहाँ आपने आप हो जाता है लेकिन इवा अल्राउंडर क्लाडी ने बताया कि मैं पीता बाना तो अस्चरियकाट ठिकाना नहीं रहा इसके चार दिन बाद ही मुझे चन्ने सुपर किंग फिरिड़ा सिवाम दूबे चलिए दोस्तों इस वीडियो को अच्छे लगे तो सेर करें सबस्क्राइब करें मैस अर्की को हो